आप देख रहे हैं ग्लोबल इंडिया टीवी सूचना तंद्र को सक्री कर दिया गया है आरूपियों के तलाश के दौरान मुखपित द्वारा सूचना मिली कि घाटा बिलोट के मालती रोड निवासी कोनू जामोट जोरी के दिन से फरार है पुलिस ने कोनू जान मौत के घाटा बिलोट में जेसी भी चलाने का काम करता है उसने मित्र रितीक पिता मनूज मौर इनिवासी गनेश डगर के साथ मिलकर चोरी की यूजना बनाई और चोरी किये गए एक लाक रुपे आपस में 50,000-50,000 बाप लिए पुलिस ने एक आरुपी कोनू जामोत को गिरफतार कर एक अन आरुपी रितीक की तलाश में जुड़ गई है वहीं पुलिस ने आरुपी के पास एक नया मुबाइल सहित 20,000 रुपे जब्त किये हैं पुलिस को मिली सपलता में चोकी प्रिभारी प्रतीक शर्मा, ASI नितीन पाटिल, शलीन सिंग मुंदेला प्रधान आरक्षक, विजय भाटी आरक्षक, आमित जाट, सैनिक मुकेश सिसोधिया का सरहनी का रहा वहीं नगरपुल सदिक्षक ने घाटबिलोट चौक स्टाप को प्रिस्कित करने की बात कही धार सजितेंद वर्मा की रिपोट एलेप्टानिक इन्विस्टिकेशन और मुख्विर तंत्र को सक्री किया गया, जिसमें एक ब्यक्ति कोनू जामोत निवासी मालती चौराहा को पकड़ा गया, उससे पोश्टाज की गई, जिसने जरू सिवकार किया और उससे बीजजार नगद, एक मॉबाइल और ताला तोड़ने में परियुक्त राड जत कर लिया गया, और ये पकड़ने में ये भी आसानी दी, कि CCTV फुटेज में एक कड़ा पहने ब्यक्ति का नाम आया था, जो कड़ा कोनू पहना हुआ था, इसमें दो ब्यक्ते, एक को दूसरे ब्यक्ति फरार है, जिसका नाम रितिक है और उससे जल्दी पकड़ लिया जाएगा, इस पूरी कारवाई में घटा बिलोचो की प्रभादी प्रतीक सर्मा और ASI पाटिल और हेट कांस्टेवल बिजयभाटी, इनका रोल बहुत अच्छा रहा, इनको नगत पुरुसकार से पुरुसत करने के अर्शुल्सा की जाएगी.